स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे वायर फेरल्स एंड Crimping के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए समस्या क्या है जो हम लोग को इस तरह की technology की ज़रूरत पड़ रही है। बात है कि मैंने इससे पिछले वाले वीडियोस में आईईसी के बारे में बात किया था, उससे पहले वाले में प्लग्स के बारे में बात किया था। तो बात है कि ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप खरीदते हो, आप डिज़ाइन करते हो, सब चीज़ कर लेते हो, बल्ले बल्ले। लेकिन एक बात हो जाता है कि आपने वो कर लिया, प्लग में आपने पूरा मेहनत कर लिया, प्लग के पीछे जो तार लगा है वो अगर लूज कुछ रहा तब तो हिसाब वही रहता है कि लूज इलेक्ट्रिकल कंडक्शन, कनेक्शन जो है बहुत खतरनाक बात है और इससे लो रिलायबिलिटी भी होता है, यानी कि आपका क-, आधा बार इक्विपमेंट चल रहा है, आधा बार नहीं चल रहा। ये Industrial कंट्रोल पैनल में ये बहुत सीरियस समस्या हो जाता है कई बार, क्योंकि अगर एक लूज कनेक्शन है और उससे कोई चीज़ इंटरमीडिएटली ट्रिप मार रही है, यानी कि कभी काम कर रहा है कभी नहीं कर रहा है, बैंड बज जाएगी लोगों की उसको ठीक करने में। और फायर हैजर्ड के बारे में तो बात ही नहीं करना, ये एमसीबी में आग लगना तो बहुत कॉमन हो चुका है। और जो भी अगर तार को अगर आप खुला यूज़ करते हैं, मतलब तार खरीदे, छिले, यूज किए, वो सिंगल यूज है, यानी कि दोबारा आप उसको वहाँ पर फिर से आपको तार छीलना पड़ जाएगा, क्योंकि वहाँ पे अगर आप जब नट कसते हैं तो तार के कॉपर स्ट्रैंड्स जो होते हैं वो बेंट हो जाता है, टूट जाता है, और थोड़ा सा भी अगर हिला डोला वो टूट सकता है। तो ये समझिए। अब आप बोलोगे कि सोल्डर क्यों ना कर दें, बात है पहली बात सोल्डर प्रैक्टिकल नहीं है। आप खुद सोचिए घर में एक सर्किट ब्रेकर में कितने तार लगते हैं और वो सब तार मोटे होते हैं जनरली। सोल्डरिंग छोटे चीज़ के लिए है, बड़े चीज़ में अगर आप सोल्डरिंग करने की कोशिश करें, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, लेकिन बहुत टाइम लगेगा, बहुत एनर्जी लगेगा, और प्लस वो प्रैक्टिकल नहीं है कि मतलब एक बिजली मिस्त्री जाके हर, अ, इस पे आपका बात करते हैं जितने भी जगह पे हैं सब पे सोल्डर कर सके, तो प्रैक्टिकल नहीं होता। और दूसरी बात, ये सेफ नहीं होता है सोल्डरिंग करना हाई करंट ड्रॉ के लिए, यानी कि अगर आप बैटरी का टर्मिनल लेते हैं, खासतौर पे बड़े इन्वर्टर में कभी सोल्डर नहीं किया रहेगा, क्रिम्प हमेशा रहता है, सोल्डर नहीं रहता है। ऐसा क्यों? क्योंकि सोल्डर कोल्ड फ्लो होता है और प्लस अगर हाई करंट ड्रॉ कर रहे हैं उससे अगर गर्म होने लगा तो वो पिघल जाएगा। वो बनाया गया कि कम टेम्परेचर पर पिघले। आपका मान लीजिए कॉपर का लग जो है, जो भी पूरा स्ट्रक्चर है, वो आराम से साढ़े तीन सौ डिग्री संभाल सकता है, दो सौ पे तो आपका सोल्डर गलने लग जाएगा। तो समझ रहे हैं, ये सीरियस समस्या बनता है कि हाई करंट ड्रॉ पे जहाँ पे आपका घर, घर का लोड चल रहा है वहाँ पे सोल्डर सुरक्षित नहीं है। मतलब एम्प्स में अगर बात करें, कुछ एम्प चल रहा है तो भैया सोल्डर सुरक्षित नहीं है, क्योंकि आप नहीं चाहोगे कि तार के बीच में कोई चीज़ फेल हो जाए। आप चाहोगे अगर तार फेल हो रहा है तो सिर्फ तार ही फेल हो ना, बीच में कोई चीज़ ना फेल हो जाए कि भैया तार फेल होने से पहले फेल हो गया, हमने तो बनाया था भैया एसी के चलाने के लिए, एसी पूरा लोड पे आया, उससे पहले ही ये तार पिघल गया, गड़बड़ हो सकता है। तो वही समझिए। और कोल्ड फ्लो भी करता है, यानी कि धीरे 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 वो खुद ब खुद सीख जाए, क्योंकि ये वेल्डिंग नहीं हो रहा है, आप वहाँ अलग मेटल डाल रहे हो, आप एक एलॉय डाल रहे हो, तो वो उतना स्ट्रॉन्ग भी नहीं है समय के हिसाब से देखें तो। तो यही समझिए, लॉन्ग टर्म में अगर आप देखते हैं इस तरह का जो क्रिम्प किया रहता है लंबे समय नहीं टिकता, यानी कि आप जैसे घर बनाए हैं और इसमें आप ये करके चले गए, आराम से आप कुछ दिन बाद आएंगे, कुछ दिन बाद मतलब कुछ साल बाद आएंगे, देखेंगे कि अरे भैया ये सब तार गल के निकल चुका है। मतलब ऐसा कैसे हो सकता है? होता है, ठंडा गर्म ठंडा गर्म होता है, एक दिन में कुछ नहीं होगा, एक महीने में भी कुछ नहीं होगा, लेकिन दस साल में हो जाएगा, उसे कोल्ड फ्लो कहते हैं। तो इसीलिए जब इस तरह का स्टैंडर्ड वायर के साथ करना है तो स्टैंडर्ड लोग यूज ही क्यों करते हैं जब इतना फजीयत है। बात है कि सॉलिड कोर वायर पहली बात बहुत मोटा दिया नहीं जा सकता, आपको मोड़ने में बहुत दिक्कत होगा। चलिए आपको दे दिया, जैसे वन मिलीमीटर आराम से मिलता है, फोर मिलीमीटर तक आप खरीद सकते हैं आसानी से, मतलब उससे भी मोटा मोटा आता है, लेकिन वो तो सीधा रॉड होने लगता है जो ग्राउंडिंग और अर्थिंग के लिए इस्तेमाल होता है। तो अगर वो आपको दिया जाता है तो बात है कि उसको यूज़ करना बहुत मुश्किल होता है। गाड़ी समय कभी नहीं इस्तेमाल, गाड़ी में इस तरह का इस्तेमाल होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये आराम से फ्लेक्सिबल रहता है, मुड़ेगा टूटेगा नहीं है। आपका कॉपर जो सॉलिड है दीवार के अंदर डालने के लिए बढ़िया है, लेकिन अगर कहीं पर भी है कि बार बार निकालना या लगाना है, कभी नहीं इस्तेमाल किया जाएगा, वो टूट जाएगा। तो ये एक Problem सीरियस समस्या है कि आपने प्लग बल्ले बल्ले ले लिया, तार की क्वालिटी एकदम 2.5 स्क्वायर एम एम ले लिए एक एक प्लग के लिए, चलिए सब ठीक है, लेकिन उसे जोड़ें कैसे, तार को कैसे जोड़ें? प्लग तो आपने ले लिया, प्लग को पीछे कैसे जोड़ें, तार को दूसरे तार से कैसे जोड़ें? तो यहाँ पे वही समस्या को सुलझा रहे हैं। तो बात करते हैं यहाँ Ferrule का इस्तेमाल किया जाता है। Ferrule इस तरह के आपको मिलेंगे, ये हो गया अनइंसुलेटेड Ferrule, ये हो गया इंसुलेटेड Ferrule, और ये होता है सिर्फ बहुत पतला मेटल का ट्यूब होता है। अब किस मेटल का होता है? जनरली सस्ता खरीदिएगा तो एल्युमिनियम रहेगा, महंगा खरीदिएगा तो कॉपर रहेगा, उससे भी महंगा लीजिएगा तो कॉपर टिंड मिलेगा, ताकि ऑक्सीडेशन एकदम कम रहे। और ये समझिए कि सारे स्ट्रैंड को ऐसे फैल जाने की जगह पे सबको एक पाइप के अंदर रख के कोच देते हैं, आप उसको क्रिम्प कर देते हैं। तो यही समझिए, इससे सारा चीज़ एक ट्यूब में आ जाता है, तो आपके पास एक सॉलिड कंडक्टर जैसा इलेक्ट्रिकल बिहेवियर मिलता है। इस सब में सबसे बड़ा Problem है कि ये जगह पे बहुत ज़्यादा हाई इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है, यानी कि ये तार जो है, तार का पूरा पाइप जो है बम बम चल रहा है, उसमें आप चार एम्प भेज रहे हो उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन जैसे वहाँ कनेक्शन पे आ रहा है, कनेक्शन होता है दो तीन स्ट्रैंड ठीक से कनेक्टेड है, बाकी सारा स्ट्रैंड लूज पुश है, कनेक्शन नहीं ठीक से हो रहा, वहाँ पर आर्किंग हो रही है, इलेक्ट्रिकल स्पार्क्स हो रहे हैं, ये सीरियस खतरा बन जाता है। और ये समझिए कि इसको Crimping सिस्टम को इतना टाइम अच्छे से डेवलप किया जा रहा है कि बहुत ईजी टू यूज़ है और रिस्क नहीं होता है फैन आउट का। ये सबसे खतरनाक है कि आप मतलब कोई स्क्रू में डाल दिया, टर्मिनल में डाल दिया, प्लग में डाल दिया, आप उसको कसे वो फैला देगा, वो खुद ही उसको तो उसमें काफ़ी लोग ये करते हैं कि बहुत लंबा छील दो, लपेट दो, उल्टा कर दो, फिर लगाओ। और उसके बाद भी वो होता है कि ये एक्चुअली कॉपर जो है सॉफ्ट मेटल है, डैमेज हो जाता है, आपका कसने का काम से ही वो डैमेज हो जाता है। तो ये एक सीरियस समस्या बन जाता है। और रीडू मेंटेनेंस ये सब करना बहुत मुश्किल होता है। अब भले उसका ज़रूरत क्या पड़ता है, बात है कि आप भले ये कह दो कि हम एकदम परफेक्ट काम करते हैं, आज नहीं तो कल कुछ होगा, भले आपका इक्विपमेंट में कुछ गड़बड़ ना हो, भले आपने जो वायरिंग की उसमें किसी, लेकिन कोई यूज़र कुछ गलत कर दिया, ज़रूरत से ज़्यादा ड्रॉ कर दिया और एक्सीडेंट हो गया, वो होता है, हर जगह होता है। इसीलिए उसे बाद में रिपेयर भी करना होता है, मेंटेन करना होता है। और इसका मेंटेनेबिलिटी बहुत ख़राब होती है, यानी कि एक बार किया दोबारा उनको तार छिलना ही पड़ जाता है अगर वो ढंग से करना चाहते हैं तो। तो हिसाब यही रहता है कि लॉन्ग टर्म में अगर आप देखेंगे कि जैसे आपने घर बनाया, आप कितनी बार उसकी वायरिंग में छेड़खानी करना चाहते हो कि भैया तार कम पड़ रहा है, ये होता है, लोग के साथ हुआ है। अच्छा, आपको बिजली मिस्त्री मिलेंगे जो बोलेंगे परेशान हो गए भैया हम ये घर में काम कर रहे हैं, ये सारा तार मतलब एकदम छोटा छोटा था, तार को फ्रेश छिलने का कोशिश किया, भैया तार है ये नहीं, तो क्योंकि सर्विस लूप तो रखते नहीं है इंडिया में, सर, इंडिया में क्या लगभग कहीं नहीं रखते सर्विस लूप। तो हिसाब वही रहता है कि Ferrule इसीलिए लोग इस्तेमाल करते हैं। और Ferrule सिर्फ इस तरह का पाइप वाला नहीं आता, बहुत टाइप के आते हैं। जैसे आपका छोटे पावर के लिए होता है, आपके घर में जो इन्वर्टर का बैटरी हुआ इसी का बड़ा भाई इस्तेमाल किया जाता है, वही समझिए सब तरह के शेप साइज मिलते हैं मार्केट में। तो ये हो गया Ferrule. अब Ferrule को क्रिम्प कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ।
Ferrule को क्रिम्प करने के लिए इस तरह का रहता है। मैं एक्चुअली डेमो दिखाना चाहता था, मैंने खरीद लिया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो आया नहीं, टाइम पे डिलीवरी नहीं हुई, नहीं तो मैं आप लोगों को दिखा देता कैसे होता है। आ, तो यही समझिए Crimping किया जाता है। और Crimping अगर ठीक से किया जाए, यानी जो भी चीज़ को आप क्रिम्प कर रहे हैं सही से कर देते हैं, ये गैस टाइट हो जाता है, यानी कि यहाँ पे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल नहीं जाएगा। फ़ायदा, इलेक्ट्रिसिटी चल रही है, मेटल कंडक्ट हो रहा है, मॉइस्चर है, हवा है, ऑक्सीजन है, रिएक्ट करेगा, कंडक्ट करेगा। वो अगर आप गैस टाइट कर देते तो ऑक्सीडेशन नहीं होता है। तो इसका एक दूसरा फ़ायदा था कि अगर अच्छे से क्रिम्प किया गया है तो उसमें आप मतलब अगर अंदर में आपका कॉपर है, बाहर में आप एल्युमिनियम डालें, ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए। और मैकेनिकली ये बहुत स्ट्रांग होता है, क्योंकि ये सारे छोटे स्ट्रैंडेड को समझिए, सारा डोरी को एक जैसा बांध के रख देता है, तो एकदम हष्ट-पुष्ट तंदुरुस्त होता है। और इतना ताकत आप कुछ भी करके स्क्रू से तो लगा नहीं सकते, स्क्रू फैला देगा उसको। तो ये एक सीरियस बनेगा। सोल्डरिंग से या खुला तार से बहुत बेटर होता है। और प्रॉपर Crimping करना, जो आप देखते देखते होंगे इन्वर्टर सबका बैटरी में, खासतौर पे अगर बड़ा हाई एम्प का सिस्टम है, देखते होंगे बहुत भयानक क्रिम्प किया जाता है। ये करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप ये समझिए कि इसके टूल्स जो हैं, जैसे कि मैंने तो ये लिया है, ये सबसे सस्ता वाला इक्विपमेंट है, ये करीब करीब दो हज़ार के अंदर मुझे Crimper और इसका एक बॉक्स किट, वही बॉक्स किट नहीं आया मेरे पास, बॉक्स किट सब आ जाता है इसमें, फेरल्स दे देते हैं, बारह सौ पीस दे देते हैं, गाड़ी स्टार्ट करने के लिए बढ़िया है। तो इसमें सबसे बड़ा Problem है कि ये Ferrule है, काम करता है, क्रिम्प कर देता है एकदम आप ऐसे, और रैचेटिंग है, यानी ये खुलेगा नहीं जब तक आप पूरा इसको नहीं कंप्लीट करते, तभी खुलेगा। जैसे आप आधा किए और छोड़ दिए, वो नहीं खुलेगा ही नहीं, खुलेगा ही नहीं ये, आप इसको पूरा कीजिए तभी ये खुलेगा। तो इसको कहते हैं रैचेटिंग Crimper. ये आपको गारंटी देता है कि आप क्रिम्प कर लोगे तभी तार निकालोगे, ऐसा नहीं कि फिर स्लाइड हो जाए, टिकता है। और Crimper आप देख सकते हो बहुत सारे अलग अलग डिज़ाइन का मिलता है। तो एक्सपेंसिव टूल जो आते हैं उनकी कारण, जैसे मान लीजिए ये आ गया आपका एक हज़ार का, एक्सपेंसिव आ जाएगा बारह तेरह हज़ार का, तो वो बारह तेरह हज़ार कौन देगा? बात यह है कि जो भी कंपनी आपको बारह तेरह हज़ार ढंग से आपको ठगा नहीं जा रहा, अगर ढंग से लिया जा रहा है तो उसमें वो लोग ये सर्टिफाई करते हैं कि इसका क्लैम्पिंग स्ट्रेंथ कितना है, और वो सर्टिफाई कर तभी वो ये कह सकते हैं कि नहीं हमारा आपका ये कोल्ड वेल्डिंग हो जाएगा। ये कोल्ड वेल्डिंग मतलब ऐसा होता है कि केमिकल लेवल पे, इलेक्ट्रोकेमिकल लेवल पे ये एक सॉलिड ब्लॉक जैसा बिहेव करने लगता है, तो वो करना थोड़ा मुश्किल पड़ता है। सस्ता वाला अगर आप लेते हैं, जैसे ये लिए हैं, खुले से अभी भी अच्छा है, और अगर ढंग से किया जा रहा है, प्रॉपर यूज़ करते हैं, मतलब इस सब में भी इंस्ट्रक्शंस आते हैं, रूल बुक है, गाइड बुक है, आपका मतलब कहते हैं ना इलेक्ट्रिशियंस के लिए कोड है कि अगर उसको फॉलो करते हैं तो काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। और इसके बड़े वर्जन, जैसे कोई भी कंपनी हो, चाहे एक्साइड हो या कुछ भी हो, जो भी इन्वर्टर ये सब बनाता है, उनके पास इस तरह के मशीन्स होते हैं। बहुत ज़्यादा महंगा आता है, मतलब सोचोगे नहीं Crimping वाला मशीन इतना महंगा क्यों है, लेकिन आता है बहुत महंगा ये सब मशीन, क्योंकि ये सब गारंटी देता है कि हमने क्रिम्प बना के दिया है, वो क्रिम्प आपका कभी फेलियर नहीं होगा। आपका कुछ और फेल हो जाए, आपका आ, मतलब कोरोजन हो जाए, कुछ और डैमेज हो जाए, लेकिन हमारा क्रिम्प नहीं फेल होगा। तो इसी को हम लोग Crimper कहते हैं। यही Ferrule आप लेते हो और उसे इसे क्रिम्प कर देते हो।
अब बात करते हैं इसके बड़े भाई में, मतलब ये तो छोटा भाई हो गया, इसका बड़ा भाई बात करते हैं। तो यहाँ पे समझिए कि Industrial पावर सेक्टर में आप आते हैं जहाँ पे बम बम बिजली के बारे में बात करते हैं या इस तरह के स्विच बोर्ड लिखने लगते हैं, वहाँ पे इसके सिवा आपके पास ऑप्शन नहीं है। ये समझना बेहद ज़रूरी है। जैसे ही आपका पावर का डायमीटर बड़ा होने लगता है, यानी जो केबल आ रहा है इनकमिंग केबल, वो स्क्वायर मिलीमीटर में नापने जाने लगता है। जैसे कि 10 स्क्वायर मीटर बहुत छोटा हो गया, 20 में बात कर रहे हैं, 120 में बात कर रहे हैं, तब आपको बम बम चीज़ चाहिए। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन ही नहीं है क्रिम्प के सिवा, क्योंकि उतना मोटा केबल पर आप सोल्डरिंग कर नहीं सकते। वो इतना हीट सोक कर देगा कि भैया आपको कई मेगावाट लगेगा, उसके बाद इंसुलेशन डैमेज हो जाएगा अगर आप वो करने की कोशिश किए। दूसरी बात, सॉलिड दिया नहीं जा सकता क्योंकि वो मुड़ेगा नहीं, वो छड़ हो जाएगा, स्टैंडर्ड ही देना पड़ता है। तो घूम फिर के Crimping के सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। जैसे कि आपके जो इनकमिंग पावर आता है, जो ट्रांसफार्मर से आता है, उसमें आप देखते होंगे हमेशा क्रिम्प टर्मिनल दिया जाता है, क्योंकि ऑप्शन नहीं है, उसके सिवा कोई और ऑप्शन नहीं है। या तो बस बार रहेगा, बार रहेगा जिसमें नट बोल्ट लगा कसे, और अगर ऐसा करना है तो क्रिम्प किया जाता है। तो क्रिम्प करने के लिए उतना एनर्जी कहाँ से लाए, क्योंकि जैसे ये तो छोटा है, लेकिन ये तो लिखा हुआ है इसमें कि टेन स्क्वायर एम एम से ज़्यादा ऊपर जा नहीं सकता। अब बात कर रहा हूँ मैं टेन स्क्वायर एम एम की जगह पे hundred square M M, two hundred square M M, तो वो सब में ये तो काम नहीं करेगा। तो वहाँ सब के लिए हाइड्रोलिक इस्तेमाल करते हैं। जैसे ये छोटा वाला हाइड्रोलिक है, ये आपका बैटरी उटरी सब में जो थोड़ा मोटा केबल इस्तेमाल होता है, करीब पच्चीस एम एम का इस्तेमाल होता है, वो सब में इस्तेमाल होता है। और इसका थोड़ा और बड़ा भाई आता है जो दो सौ एम एम तक जाता है। और या तो इसका मतलब जो लोग बैटरी उटरी पे चलते हैं वो इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक वाला खरीदते हैं, ये हाथ से नहीं होने वाला, हाइड्रोलिक चाहिए या तो इलेक्ट्रिक चाहिए, तभी जाके ये हो पाएगा। और इसके लिए बहुत स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस होता है, मतलब कैसे तार छीलना है, कैसे क्रिम्प लगाना है, कैसे चेक करना है कि वो सही से हुआ। और क्रिम्प कभी एक बार नहीं करेंगे, दो बार करेंगे, ताकि वो मतलब, क्योंकि समझ रहे हैं यहाँ पे आप कई मेगावाट के बारे में बात कर सकते हैं, तो घोटाला नहीं लिया जाता है। और यहाँ पे पैसा बचाने का कोई काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर लूच-पूछ मारे बिल्डिंग ही चली जाएगी और तब कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि भैया मान लीजिए जैसे ढंग का हाइड्रोलिक टूल आता है आपका बारह तेरह हज़ार के आसपास का, सस्ता वाला लीजिएगा साढ़े तीन का है, और वही बार बार अगर उससे तेल लीक कर रहा है या हाइड्रोलिक प्रेशर उतना पहुँच ही नहीं पा रहा जितना चाहिए, क्योंकि आप तार काट के नहीं देखोगे ना, तार काट के कभी कभी देखा जाए, जैसे कोई कंपनी फैक्ट्री बना रही है, वो 500 तार मतलब पर घंटे प्रोड्यूस कर रही है, तो बीच में से एक दो तार को काट के देखा जाएगा कि सही में काम हो पा रहा है कि नहीं, मतलब उसको क्वालिटी कंट्रोल के लिए करता है। लेकिन आप जैसे इस तरह का Industrial पैनल में क्रिम्प मार रहे हैं तो कैसे चेक करेंगे, हर को काट के थोड़े देखेंगे। तो इसीलिए वहाँ सब पैसा बचाने का लोग काम नहीं करते, ब्रांडेड लेते हैं, जितना उस पर भरोसा किया जा सके, टेस्ट कर सके, नाम हो सके कि दस मिस्त्री बोल चुका है कि भैया हम Industrial पे काम किए, हमारा ये Crimper पे भरोसा है, वो इस्तेमाल करेंगे। और टाइम लिया जाता है, टाइम लेके करते हैं, ये सब हड़बड़ी में नहीं किया जाता है, टाइम लेके करते हैं, मतलब हफ्ता तक लगा देंगे और आपको देना पड़ेगा हफ्ता, क्योंकि अगर ये लोग घोटाला कर दिए तो आपके सर पूरा फैक्ट्री लटक सकता है। और इसलिए आप देखते होंगे Industrial वायर का इतने सारे तार होने के बाद इतना साफ सुथरा क्यों दिखता है, बात वही है, सारा चीज़ क्रिम्प किया हुआ है। तो क्रिम्प करने का फायदा क्या है, जैसे मान लीजिए ये इक्विपमेंट खराब हुआ, स्क्रू खोलेंगे निकल जाएगा तार, उनको दोबारा नहीं खींचना है, दोबारा उसको छीलना नहीं है, दोबारा उसको Ferrule नहीं करना, वो पहले से किया हुआ है सर। स्क्रू खोलिए, प्रोडक्ट निकालिए, वो कर दिए, कोई टेंशन नहीं है। तभी ये जाके इतना क्लीन रहता है। Industrial में इसके सिवा ऑप्शन ही नहीं है, चाहे वो छोटा ही हो चाहे वो हाई पावर ही हो। और बहुत हाई पावर, नीचे मैंने दे दिया एक डीसी बस बार में कितना हाई पावर का केबल इस्तेमाल होता है, तो आप देख सकते हैं Industrial में इसके सिवा कोई ऑप्शन है ही नहीं, बस छोटे भी आते हैं इसके।
तो अब बात करते हैं इसको इस्तेमाल कहाँ पे किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर ये सीधा से सीधा बात है कि ये छोटे से छोटे में इस्तेमाल होता है, बड़े से बड़े में इस्तेमाल होता है। जैसे काफ़ी लोग केसेस में पावर ओवर ईथरनेट इस्तेमाल करते हैं, उसमें भी इस्तेमाल करके काफ़ी सारे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को जोड़ना पड़ सकता है। जैसे छोटे छोटे ट्रांसफार्मर हो जाए, वायरिंग किट्स हो जाए जो आपका सेंसर को चला रहा है वो सब में इस्तेमाल कर सकते हैं। Industrial में जैसे आप देख सकते हैं तो सिर्फ हाई वोल्टेज नहीं होता, लो वोल्टेज भी होता है। लो वोल्टेज अराउंड के फोर्टी एट वोल्ट से नीचे को लो वोल्टेज कहा जाएगा, तो क्योंकि उसको अगर आप छुएंगे तो आप ऊपर नहीं जाएंगे, तो वो सब के लिए पूरा Crimping किया जाता है। जैसे आपको ये सीएनसी का मैंने बॉक्स दिखाया तो आप देख सकते हैं बड़े बड़े टर्मिनल्स पे क्रिम्प है, छोटे छोटे में भी क्रिम्प्स है। क्यों? ताकि अगर ये गड़बड़ हो, नट खोलेंगे आराम से बदल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें मतलब कोई कंट्रोलर बिगड़ा, खोल दिया नट, आगे बढ़ो, कोई दिमाग नहीं लगाना है। ये आप देख सकते हैं कैपेसिटर का पावर फैक्टर करेक्शन वाला बॉक्स है, आराम से तीन बार खोलिए लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि सोचो छोटे से छोटे में मिल जाता है, बड़े से ये देखिए अगर आप अभी हैवल्स का खरीदने जाइएगा उसमें भी आपको मिल जाएगा, क्रिम्प्ट करके दे रहता है, क्योंकि बहुत घर में आग लग चुका है इसके चक्कर में, इसीलिए क्रिम्प्ट अब एकदम ज़रूरी करते जा रहे हैं। तो छोटे से छोटे में, सस्ते सस्ते से महंगे महंगे में सब लोग क्रिम्प करते हैं। और घूम फिर के ऑप्शन ये है कि क्या आप अपनी मन की शांति चाहते हैं, क्योंकि जनरली नहीं कुछ होगा। जनरली अगर आप क्रिम्प नहीं इस्तेमाल करते नहीं घर बूम हो जाएगा, लेकिन एक होता है ना भरोसा, एक होता है मन की शांति, उसके लिए लोग शांति से ये करते हैं। और इंडस्ट्री में तो बिना इसके होगा नहीं। इंडस्ट्री में आप किसी को डिलीवरी दे दिए कि ये सर हमने आपका सीएनसी बना दिया है, ये उसका कंट्रोल बॉक्स है, वो खोल के देखा भैया इसमें क्रीम तो है ही नहीं है, सर जी आप गायब हो जाओ, सर जी आप गायब ही हो जाओ। तो वही समझिए सीएनसी कंट्रोल बॉक्स हो गया, रोबोटिक्स आर्म हो गया। और इससे एक दूसरा फायदा होता है कि जैसे आपको सर्टिफिकेशन अगर लेना होता है ना, ये सब करना बहुत आसान कर देता है सर्टिफिकेशन। अगर नहीं करते सर्टिफिकेशन में बैंड लग जाती है। हाउस डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में तो बोल दिया कि आप खुला मिलता है। तो इसीलिए मैं ज़रूर कहूँगा कि आप सब लोग ट्राई कीजिए एक बार Crimping को देखने का, सीखने का, समझने का। मैंने नीचे और बहुत सारे रिसोर्सेज दे दिए। हो सकता है कि जब मेरे पास वो Ferrule आ जाए तो मैं आप लोगों के लिए खुद ही एक ठो डेमो वीडियो बना दूँ या शॉर्ट बना दूँ आप लोगों के लिए दिखाने के लिए। तो इसीलिए कहूँगा ज़रूर इसके बारे में भी थोड़ा ध्यान दीजिए। Ferrule भी आ, मतलब मार्केट में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। और अगर आप Industrial सेक्टर में घुसना चाहते हैं तो ये आना कंपलसरी है। गाड़ी में घुसना चाहते हैं कंपलसरी है। बैटरी, बड़ा बैटरी, सोलर, ये सब के साथ काम करना है कंपलसरी है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन क्रिम्पिंग्स के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाइए, उससे मुझे पता चले कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।